हाई फ्रेंड्स फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे पेंड्रूम प्लस प्लस क्रीम के बरे में बहुतों को ऐसा लगता है कि ये एक फिरर्ण स्कृम है और वो अपने चेहरे में लगा लेते हैं बाद में अच्छा खासा side effect देखने को मिलता है तो जानेंगे इस क्रीम का इस्तेमाल किन लोगों को करना चाहिए, क्या-क्या इसके यूजेज है, क्या साइड इफेक्ट है, क्या इस क्रीम से हमें नुखसान पहुँच सकता है, पूरी जानकारी लेंगे, तो फ्रेंट से दिया आपको मेडिसिन से रिलेटेट जानकार्या अच्छी लगते हैं तो हमारे चैनल हेल्थी लेक को जरूर सस्क्राइब कर दें साथे बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी न भूलें यह जो पेंडरम डवल प्लस क्रीम है इसका जो क्लोबेटास और प फंगल की रूप में इसका इस्तमाल किया जाता है इसकीन इंफेक्शन में इसका इस्तमाल किया जाता है जिस जगह पे लाल लाल दाने हो गए है या लाल होके स्वेलिंग सा हो गया है फुजली हो रहा है एक जिमा की सिकायत है तो उस जगह पे इसका इसका इस्तमाल किया ज और इस क्रीम को चहरे में बिल्कुल भी नहीं लगाना है लोग खुछ भी लगाते हैं और दुसरों को भी रेक्मेंडेट करते हैं कि इस क्रीम को लगाने से चहरा अच्छा देखते हैं शुरुवात में ऐसा लगता है कि यदि हम चहरे में लगा लेते हैं तो हमें लगता है क बहुत ही ज्यादा बिगड़ जाता है बहुत ही खराप दिखने लगता है तो इत वज़े से इस क्रीम का इस्तमाल डॉक्टर की सलाव पर ही करना है अपनी मर्जी से नहीं करनी है फ्रेंड्स इसे मेकलोर्स कंपणी बनाती है जो कि बहुत ही बड़ी कंपणी है और 15 ग्राम की पेकेजिंग में यह पंदर ग्राम की ट्यूप में यह क्रीम आती है अब इसकी प्राइस की बात करें तो यह और 112 रुपएस की प्राइस है और इस क्रीम का जो रिजल्ट है एंटि फंगल के रूप में बहुत ही सांधार अच्छा रिजल्ट है यदि किसी जगह पे दाध हो रहा है खुझली बहुत है मिलता है उसमें लगाएंगे तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलत है फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कमेंट से यह एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर दें